जय माता दी। मित्रों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको 13 वो चौंकाने वाले विचार के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें जान करके आपको हैरानी होगी। दुनिया भर में हजारों लाखों तरह की धारणाएं प्रचलित हैं, हालांकि इनके पीछे का सच कोई नहीं जानता है। ये वैज्ञानिक शोध का विषय हो सकते हैं या फिर इन्हें अंधविश्वास मान करके खारिज किया जा सकता है। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये जो 13 विचार हम बता रहे हैं इसमें किसको वैज्ञानिक मानते हैं और कौन से को आप अंधविश्वास मानते हैं। ज़रूरी नहीं है कि विचार सत्य ही हों, इनमें से कुछ समाज में प्रचलित मान्यताओं पर आधारित हैं, कुछ वैज्ञानिक तथ्य हैं और कुछ सोशल मीडिया से प्रचलन में आई हैं। तो हम आपको ये जानकारी के लिए बताते जाते हैं। आप बताइए कि इसमें किससे कनेक्ट कर पा रहे हैं और कौन सा आपको वैज्ञानिक इसमें से लग रहा है और कौन सा फेक लग रहा है। हाँ, ये विचार ऐसे हैं जिन्हें जान करके आपको हैरानी जरूर होगी। ऐसा माना जाता है कि यदि आपकी नाक आपको दिखाई देना बंद हो जाए तो समझिए कि मौत निकट है। आप क्या सोचते हैं इस बारे में? या आप किसी गंभीर बीमारी के शिकार हो गए हैं, ये भी माना जाता है। ऐसी मान्यता भी है कि सीधे खड़े होकर के यदि आपको आपके घुटने दिखाई नहीं देते हैं तो आपका शरीर खतरनाक स्थिति में है, यानी कि किसी बड़ी बीमारी की तरफ बढ़ रहा है। ये समझने की बात है, ऐसी मान्यता है। अब अगली मान्यता जानते हैं, इस पर आप अपनी प्रतिक्रिया दीजिए कि इसमें क्या लगता है आपको। ऐसी मान्यता है कि टिटहरी जिन वृक्ष पर रहने लगे समझो कि धरती पर भूकंप आने वाला है। टिटहरी कभी भी वृक्ष पर अपना घर नहीं बनाती है, वह भूमि पर ही अंडे देती है और भूमि पर ही रहती है। लेकिन अगर वो वृक्ष पर देने लगे तो समझ जाइए क्या भूकंप आने वाला है। क्योंकि ऐसा माना भी जाता है कि जीवों को बहुत चीज़ों का आभास बहुत पहले हो जाता है। जैसे देखे हैं कि कुत्ते को खोजी के रूप में जाना जाता है, वो बहुत सी चीज़ों को निकाल लेता है जो हम सभी नहीं सूंघते हैं। आप उसको एक कपड़ा सूंघाइए और वो व्यक्ति जिधर जिधर से गुजरा होगा उस रास्ते को पूरा वो लेके चला जाता है वहाँ तक। तो ऐसे ही जीवों को पहले आभास हो जाता है घटनाओं का। चाहे आप कितनी भी कसरत कर लें या पौष्टिक आहार खा लें, आंखों की रोशनी उम्र के साथ कमज़ोर होनी ही है। जन्म के बाद से हमारे शरीर के अंग बड़े होने तक बढ़ते रहते हैं, लेकिन आंखों का आकार एक जैसा ही रहता है। आंखों की पलकें दिन में करीब 15,000 बार झपकती हैं। कहते हैं कि आंखें नहीं दिमाग देखता है। अब इस बारे में आपकी क्या राय है, आपका विचार क्या है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगली बात लेते हैं, अगला रोचक तथ्य लेते हैं। कल्पना ज्ञान से महत्वपूर्ण होती है। कितना रिलेट कर पाते हैं आप इससे? आप जैसी कल्पना करते हैं वैसे ही बनते जाते हैं, या आपका भविष्य भी वैसा ही बनता जाता है। इस सत्य पर कई तरह के शोध हुए और 80% सत्य पाया गया। इसके लिए आपको एक छोटी सी कहानी भी हम सुना देते हैं। एक बार क्या हुआ कि एक व्यक्ति को फांसी की सज़ा हुई और उसको कहा गया कि देखिए आपको मृत्यु तो होनी ही है, फांसी दी जाएगी, तो इसमें मान के चले कि आपको 1 मिनट का दर्द होगा और वहीं पर एक सांप से अगर आपको हम दंश कराते हैं तो आपकी विदिन कुछ सेकंड में मृत्यु हो जाएगी। तो आप कौन सा वाला चाहेंगे मृत्यु, क्योंकि मरना तो आपका तय है। उसने सोचा क्यों ना कम समय में मरा जाए। उसने कहा सांप से दंश करा दीजिए, यानी कि सांप का डंक मरवा दीजिए। अब क्या किया गया, उसको सांप दिखाया गया और इसके बाद उसकी आंख बांध दी गई और उस बंदे को सिर्फ एक नॉर्मल सुई चुभाई गई। और क्या हुआ, वो बंदा विदिन कुछ सेकंड मर गया। कुछ ही देर में वो मर गया और इसके बाद उसके बॉडी का पोस्टमार्टम यानी कि जांच किया गया और कमाल की बात तो ये हुई कि उसमें से जहर निकला, उसकी बॉडी में पॉइजन का अंश पाया गया। तो इससे क्या पता चलता है, जो अनकॉन्शियस माइंड और कॉन्शियस माइंड की बात की जाती है उसका रोल यहीं पर होता है कि हम जैसा सोचते हैं उस तरीके से हमारे जीवन का भविष्य तय होता है। तो इसीलिए कहा जाता है कि हमेशा पॉजिटिव सोचिए, बेहतर सोचिए, क्योंकि आप उस बेहतरी की तरफ बढ़ते भी जाएंगे। प्रैक्टिकली अगर इसको देखते हैं साइकोलॉजी के हिसाब से, तो आप जिन चीज़ों के बारे में सोचेंगे तो उसकी कमी भी दिखेगी आपको, उसका अच्छा पक्ष भी दिखेगा, यानी कि उससे आप अवगत होते जाएंगे तो उसमें आप सफल हो ही जाएंगे। जैसे एक वैज्ञानिक एक ही कार्य को करता रहता है तो कितनी बार खराबी होगी, एक बार वो सफलता तक पहुंच जाता है। वैसे ही जब हम अपने माइंड को इस तरीके से ट्रेंड करते हैं तो वो हमें फ़ायदा करता है। आपका क्या मानना है इस बारे में, आपका बिलीव क्या है या आपका अनुभव क्या है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है, ज़रूर कमेंट्स के माध्यम से लिखिए। अगला पॉइंट लेते हैं, कोई भी उस व्यक्ति से प्रेम नहीं करता जिससे डरता है। धार्मिक किताबें अक्सर ईश्वर के प्रति लोगों में भय को बिठाने का ही कार्य करती हैं, ऐसा मानना है कई लोगों का। सामाजिक बंधन भी भय के कारण ही है। तब यह वचन झूठा है कि भय बिन होत न प्रीति। जी हाँ, ये वचन है कि भय बिन होए न प्रीति गुसाई। तो क्या भय के बिना प्रेम नहीं हो सकता है? इस मामले में आपको क्या लगता है, ज़रूर बताइए। अब इसका विस्तृत अगर उदाहरण के साथ समझाएं तो कॉन्टैक्ट्स हैं कुछ, लेकिन ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इस वजह से हम आप पर छोड़ते हैं अभी, या तो आप कमेंट करेंगे तो इसके लिए एक अलग से एपिसोड हम बना देंगे। फिलहाल आगे बढ़ते हैं और अगला रोचक तथ्य लेते हैं, आप इस पर अपना कमेंट दीजिए। मूर्ख से विनय और हिंसक या क्रोधी से शांति की बात करना उसी तरह से है जिस तरह से कि बंजर भूमि में बीज बोना। शांति की बात भी वही लोग करते हैं जो डरपोक या तथाकथित सहिष्णु होते हैं। इस मामले में आपकी क्या राय है, ज़रूर कमेंट करके बताइए। हम लेते हैं अगला पॉइंट कि अगला पॉइंट इस मामले में क्या कहता है। जिराफ घोड़े से तेज भाग सकते हैं और ऊंट से ज़्यादा दिनों तक पानी के बिना रह सकते हैं। इससे इस धारणा का खंडन होता है कि पशुओं में घोड़े सबसे तेज भागते हैं और ऊंट ज़्यादा दिनों तक बिना पानी के रह सकते हैं। अब ये तो शोध का कम्प्लीटली विषय है, इसको तो शोध करने के बाद ही पता चल सकता है। आप में से किसी को अगर अनुभव है इनका तो ज़रूर कमेंट करके बताइए। धरती पर जितना भार सारी चींटियों का है उतना ही सारे मनुष्यों का है, और जितने मनुष्य हैं उतने ही मुर्गे भी हैं धरती पर। अब ये कहाँ तक सत्य है और नहीं है, इस मामले में हमें कोई नॉलेज नहीं है। ये एक रोचक तथ्य है या फिर इसमें सत्यता भी है, इसकी जांच की जानी या शोध किया जाना इस पर अभी बहुत बाकी है। बहुत सारे अनमोल वचन किसी पुराने विचारकों के थे, लेकिन नए विचारकों का प्रसिद्ध व्यक्तियों ने उन्हें अपना करके अपने नाम से प्रसिद्ध कर दिया। विश्व में अच्छे और बुरे दोनों ही तरह के विचारों की चोरी सबसे ज़्यादा होती है। ये तो सत्य है, सामने ही दिख रहा है कि किसी का विचार होता है, लोग उसमें थोड़ा सा परिवर्तन करते हैं और उसे अपना नाम दे देते हैं और अपने नाम से उसको प्रचलित करने लग जाते हैं कि ये हमारे थॉट हैं, जबकि वो कहीं ना कहीं किसी न किसी के विचार से उठाए रहते हैं और या फिर उसमें एक दो चीज़ें बदल लेते हैं थोड़ा सा। अगला पॉइंट लेते हैं, आप तब तक एकता स्थापित नहीं कर सकते जब तक कि आप एकता की बातें करते हैं या एकता स्थापित करने के प्रयास करते हैं। एकता विरोधी विचार की अपेक्षा करना या उस तरह के विचार को मिटाना ही एकता स्थापित करने के मार्ग का पहला कदम है। और ऐसे विचार किसी धर्म ग्रंथ या किसी सामाजिक ग्रंथ में लिखे होते हैं। ये आप इसमें क्या सोचते हैं या इस मामले में आपकी क्या राय है, ज़रूर कमेंट करके बताइए। आइए अगला पॉइंट हम लेते हैं। यूरोप का एक दार्शनिक मानता था कि जब तक आप घर में हैं तभी तक घर में रखी वस्तुओं का अस्तित्व रहता है आपके लिए। आपके ताला लगा करके चले जाने के बाद सभी वस्तुएं एक दूसरे में घुल मिल करके गायब हो जाती हैं। अब ये उनका मानना था और आपके लिए तो घर से निकल जाने के बाद वास्तव में वो वस्तुएं उस समय पर तो मायने नहीं रखती हैं, जब वापस आप घर में आएंगे तभी आपके लिए वो मायने रखती हैं। अगला पॉइंट, आपके शरीर में जब कोई बाल यानी कि हेयर टूट करके धरती पर गिरता है तो उसके गिरने की आवाज़ होती है जो एक चींटी जैसा प्राणी ही सुन सकता है। आसपास हजारों तरह की ध्वनियाँ शोर कर रही होती हैं, लेकिन मनुष्य उनमें से कुछ को ही सुन पाता है, यानी कि सबके श्रवण करने की क्षमता को अलग अलग रखा है प्रकृति ने, और सूंघने की भी क्षमता को देखते हैं आप। ये तो लाइव उदाहरण, जैसे कि हमने बताया, खोजी कुत्ते जो होते हैं यानी कि डॉगी, वो कितना ज़्यादा सूंघ पाते हैं हमसे। मानव मस्तिष्क 24 घंटे में 60,000 से ज़्यादा विचार करता है और 15,000 से ज़्यादा बार पलकें झपकाता है। इस दौरान उसकी जुबान हिलती रहती है। ये सत्य है या एक रोचक तथ्य, आप तय कीजिए। योगानुसार यदि आंखें बंद करके जुबान के हिलने डुलने को रोककर सांसों पर ध्यान किया जाए तो विचार भी बंद हो जाते हैं। विचारों के बंद होने के बाद ही व्यक्ति सही ज्ञान को प्राप्त कर सकता है। आप देखते भी होंगे, जैसे ही आप आंखें बंद करेंगे अलग अलग तरह के आपको ख्याल आने लग जाते हैं, एक जगह माइंड टिकता नहीं है और इसी को ध्यान में सिखाया जाता है। तो उम्मीद है कि ये तथ्य आपको रोचक लगे होंगे, वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए, एक शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि अन्य लोगों तक पहुंच सके। और ऐसी ही नई वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। आप देख रहे हैं जीवन जीने की कला स्पिरिचुअल चैनल। इस वीडियो को अंत तक देखा आप सभी ने, इसलिए दिल से धन्यवाद। विदा लेते हैं इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। आप सभी जाते जाते अपना कीमती कमेंट सुझाव के रूप में ज़रूर करें, क्योंकि आपका सुझाव हमारे लिए बहुत वैल्यूएबल होता है। प्रेम से बोलें ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।